Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ गाजर के हलवे की बहुत ही आसान सी रेसिपी। इसमें हम लोगों को गाजर घिसने का झंझट नहीं है और ये फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। इसे घंटों हमें चला चला कर पकाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो रेसिपी बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार है। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे gajar ka halwa बनाने के लिए मैंने लिए हैं एक के जी गाजर, जिनको साफ़ करके अच्छे से धोकर मैंने इस तरीके से बड़े टुकड़ों में काट लिया है। और अब हम इसमें मिलाएंगे आधा कप दूध। यहाँ पे मैंने गर्म दूध लिया है, पर आप चाहें तो इसमें नॉर्मल दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम इसे लॉक करके यानी कि प्रेशर कुक करेंगे दो से तीन विसल तक, जब तक ये गाजर अच्छे से कुक ना हो जाए। तो चलिए अब हम इसे प्रेशर कुक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आप घिसने के झंझट से भी बच गए हैं और ये हलवा बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे दूसरी विसल भी आ चुकी है। गैस को हम ऑफ कर देते हैं और इसकी स्टीम रिलीज़ होने देते हैं। तो यहाँ पे स्टीम रिलीज़ होने के बाद मैंने इसे एक कढ़ाई में निकाल लिया है और इस तरीके से एक फोक की मदद से हम इसे मैश करेंगे। अगर आप फोक से मैश करते हैं तो हमें इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा मिलेगा और अगर आप मैशर से करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा गाजर बहुत ज़्यादा ही मैश हो जाएंगे, मतलब बहुत ज़्यादा ही चूर हो जाएंगे, तो आपको मज़ेदार हलवा बनकर नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से इसे मैश कर लिया है। अब इसे हम गैस पर कुक कर लेंगे जब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से थोड़ा ड्राई ना हो जाए। तो इस तरीके से चम्मच की मदद से चलाते हुए आप इसे कुक कर लें और इस, इस तरीके से दबाते रहें। अगर आपको कोई बड़ा टुकड़ा दिखता है तो उसे इस तरीके से दबाकर आप मैश भी करते रहें साथ में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दूध डालकर इसको घंटों पकाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे हमारा गाजर का मिक्सचर जो है वो अच्छे से ड्राई हो गया है। तो अब इस वक्त हम इसमें डाल देंगे मावा यानी कि खोया, जो मैंने घर पर बनाकर तैयार किया हुआ है। अगर आप खोआ कैसे बना बनाते हैं ये जानना चाहते हैं तो उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर दी हुई है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप उसे ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। और इस खोए को मिलाकर हम अच्छे से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमें झटपट से ये रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो जाती है। इसे हमें घंटों चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दूध को पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है। तो यहाँ पे हमारा खोया भी है वो थोड़ा सा भुन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच देसी घी, जिससे हलवे में एक शाइन आएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो दोस्तों, रेसिपी अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अब हम इसमें डालेंगे चीनी। यहाँ पे मैंने थ्री फोर्थ कप शुगर ली है। आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चीनी बचा ली है, मैं उसे टेस्ट करके ही बाद में डालूँगी। तो इसे अब एक बार हम चला लेते हैं, इस तरीके से मिक्स करके कुक कर लेंगे। अब इस हलवे को हमें तब तक कुक करना है जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे और इसका पानी यानी कि चीनी का पानी भी अच्छे से सूख ना जाए। तो इस वक्त मैं यहाँ पे यहाँ स्वीटनेस टेस्ट कर रही हूँ कि कैसी है। तो मुझे चीनी थोड़ी सी कम लग रही है तो मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ और उसे भी अच्छे से मिक्स करके इसे अच्छे से पका लेंगे अब हम। तो इस तरीके से पका हुआ हलवा जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। आप इसे बाहर भी रख सकते हैं और आप देख सकते हैं इसे मैंने इतना पका लिया है और ये अब पैन छोड़ने लगा है। तो इसका मतलब हमारा हलवा बनकर तैयार है। आप गैस को ऑफ़ कर दें और इसमें मिला सकते हैं आप इलायची पाउडर और अपने मनपसंद नट्स। तो यहाँ पे मैं नट्स स्किप कर रही हूँ और मैं सिर्फ यहाँ पे कार्डमम पाउडर ही डाल रही हूँ क्योंकि मुझे ये हलवा इसी तरीके से पसंद है। आप चाहें तो यहाँ पे आप नट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए अब हम गरम-गरम हलवा सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है और कोई कह ही नहीं सकता है कि हमने इसे कुकर में कुक करके बनाया है। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार होने वाली रेसिपी मौजूद है। आप इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए। Thanks for watching my channel.